तो स्वागत है Gyapanacademy के इस ऑब्जेक्टिव क्लास में। और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे पूरा मैथ का और जितना भी गाइड है, एमबीडी है आपका, जितना भी गाइड है गोल्डन वगैरह, आप प्रीवियस ईयर पुराने साल का क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव पूछा गया है, सबका निचोड़ कड़ी मेहनतों के बाद निकाल करके बाबू रख दिए हैं आपके लिए, ठीक है। और यही क्वेश्चन, इससे एक भी क्वेश्चन हट के नहीं आएगा। अगर आप कभी नहीं प्रैक्टिस किए हैं और एक बार इस वीडियो को देख लेते हैं और समझ जाते हैं तो बाबू आपका पचास में पचास ऑब्जेक्टिव सही होगा, ये मेरा दावा है। एकदम पचास आपका क्लियर हो जाएगा, हंड्रेड में पचास तो इजीली आप सही करके आएंगे, ठीक है। और आज सब्जेक्टिव का बात, वो तो लाना बहुत आसान है, वो तो पता सबको रहता है कि कहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तो उसका दो नंबर वाला और पाँच नंबर वाला जो हम गेस करा देंगे बाबू, उसको बस पढ़ लीजिएगा, आपका नाइन्टी फाइव या नाइन्टी सिक्स नंबर जरूर आएगा। चार नंबर का बाबू टेंशन हम इसलिए नहीं और रिस्क नहीं ले सकते हैं क्योंकि देखो सौ में सौ का गारंटी सिर्फ गॉड दे सकता है, ठीक है, खुदा दे सकता है, वो इंसान के बस का बात नहीं है, ठीक है। यहाँ समझिएगा थोड़ा सा ट्रिक, यहाँ आप ट्रिक समझ रहे होंगे। आपके चैप्टर का नाम है वास्तविक संख्या, और इससे कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बना है जो कि पूरे पूरे गाइड जितना है उस सब में से निकाला गया है और प्रीवियस ईयर से, ठीक है। आप परिमेय प्राकृतिक संख्या जानते हैं, पूर्ण संख्या जानते हैं, पूर्णांक और परिमेय संख्या जानते हैं। इसमें दो ही ठो ये पूछता है, पूर्णांक और परिमेय। पूर्णांक का मतलब होता है पूरा अंक। यहाँ ट्रिक देख, देख सकते हैं, नेचुरल नंबर गिनती की सारी संख्याएं को प्राकृतिक संख्या, गिनती की सारी संख्याओं के साथ अगर जीरो एक लगा दिया जाए, ठीक है, तो उसे बोलते हैं हम लोग पूर्ण संख्या। और ये एक दो तीन रहेगा, जीरो भी रहेगा, इसमें माइनस एक दो तीन लगा दीजिए, यानी कि दुनिया का सब प्लस वाला नंबर और माइनस वाला नंबर साथ में अगर जीरो हो जाए तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, पूर्णांक बोलते हैं। याद रखिए पूर्णांक का मतलब पूरा अंक, ठीक है। इसमें प्लस वाला भी होता है, माइनस वाला भी होता है होता है। जब भी आपसे पूछ दे धनात्मक पूर्णांक, याद रख लीजिएगा ये चीज, इसलिए पहले बता दे रहे हैं क्वेश्चन शुरू करने से पहले, धनात्मक पूर्णांक तो समझिए कि प्लस वाला लेना है, एक दो तीन कौन लेना है, प्लस वाला। और जब बोले ऋणात्मक पूर्णांक तो ऋणात्मक में क्या होता है, माइनस वाला लेना है। परिमेय होता है ये सब पीला वाला, ये वाला रेड वाला जो हिस्सा देख रहा है ना पूरा, ये रेड वाला, ये सब परिमेय संख्या है। परिमेय यानी बट्टा में जो लिखा जाए उसे परिमेय कहते हैं। तो कहिए कि सर ये जितना लिखा गया है इसमें तो एक दो भी आ जा रहा है, तो क्या ये बट्टा में लिखा है? तो ये भी बाबू बट्टे में लिखा है। जैसे दो है ना तो दो इसके नीचे एक छिपा है, यहाँ जीरो है ना तो जीरो के नीचे एक छिपा है, ये बताता है कि ये दो कितना बार है, एक बार है। तो सब नीचे नंबर के नीचे बट्टा एक छिपा रहता है, उसे परिमेय संख्या कहते हैं। और जो नंबर रूट में हो यानी रूट से बाहर नहीं निकले उसे बोलते हैं अपरिमेय संख्या। आपसे सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी से पूछा जाएगा, इनमें से कौन परिमेय संख्या और इनमें से कौन अपरिमेय संख्या है, तो इसको ध्यान देना है। तो चलिए बिना देर के हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, बेसिक समझ गए। थोड़ा सा संख्या के बारे में और जान लीजिए। सम संख्या जो दो से कट जाए उसे सम संख्या, जो दो से नहीं कटे उसे विषम संख्या। बाबू एक और ट्रिक जान लीजिए, जिसका जोड़ा लग जाए, देखिए तो सौ अम दो गो से लिखा गया है ना, तो इसका जोड़ा लग रहा है तो सम हो गया, जिसका जोड़ा लग जाए उसे सम, और जिसका जोड़ा नहीं लगे उसे विषम। पूछा जाने वाला यही है, इसी से ज़्यादा बाबू क्वेश्चन रहता है। आप लोगों को तैयारी ज़बरदस्त करना है, रात को कड़ी मेहनत करना है, ठीक है, रात को शांत होकर के पढ़िए, ठीक है। यहाँ देखिए अभाज्य संख्या नहीं पूछता है, रूढ़ संख्या कभी कभी पूछता है, या अभाज्य पूछ सकता है। अभाज्य संख्या मतलब ऐसी संख्या जिसको तोड़ा जाए तो मात्र दो ही फैक्टर हो, जैसे कि दो को तोड़िएगा ना तो एगो एक से कटेगा, एगो दो के पहाड़ा में आता है, तो दो ही फैक्टर हुआ कि नहीं। तीन को तोड़िएगा ना तो एगो एक से कटेगा, एगो तीन से कटेगा, तो ऐसे ही संख्या को हम लोग अभाज्य या रूढ़ कहते हैं। रूढ़ माने कठोर, ठीक है, याद रखिएगा। और भाज्य किसे कहते हैं, जो दो से ज़्यादा अंकों से कटे, जैसे कि चार, चार कटेगा एक से तो कटबे करेगा, चार से कटेगा लेकिन दो भी से कटेगा। नौ, नौ कटेगा एक से, तीन से, नौ से, ठीक है, तो तीन दो से अधिक कट रहा है कि नहीं, तो जो दो से कट जाए, अधिक अंकों से कट जाए उसे कहते हैं भाज्य, और जो दो अंक से ही कटे इसका फैक्टर दो उसे अभाज्य या ऋण। इसे यौगिक संख्या भी कहते हैं। यौगिक संख्या याद रखिएगा चार छः आठ ये हम लिख दिए हैं, ठीक है, इतना आपको समझ में आया होगा। ये पहले बेसिक बता देने का मतलब आगे अगर ये समझ गए तो पूरा ऑब्जेक्टिव आपका सही होगा, आपका पचास में पचास नंबर होगा। देखते हैं आपको मैथ में कौन पीछा करता है, ठीक है, हमको नहीं लग रहा है आपको कोई टक्कर दे पाएगा अगर एक बार वीडियो देख लेते हैं तो। सह अभाज्य संख्या क्या है? सह अभाज्य संख्या दो गो नंबर का हमेशा निकलता है, जैसे बोल देगा तीन और चार का सह अभाज्य है, दो और चार का सह अभाज्य संख्या निकालें, इसका मतलब कि इसका एच सी एफ निकालिए। अगर इसका एच सी एफ एक आ गया, लघु महत्तम जिसको बोलते हैं, तो समझिएगा वो सह अभाज्य संख्या है। तो आपसे क्वेश्चन किया जाएगा कि कोई भी लगातार संख्या का एच सी एफ क्या होता है, तो लगातार माने हो जाएगा दो तीन, तो इसका एच सी एफ निकाल लीजिए भाग विधि द्वारा, दो एकम दो कट जाएगा, फिर इसको घेरते हैं, आई वाला दो उतारते हैं, ठीक है, एक दो बार में कट जाएगा, ठीक है। तो कोई भी लगातार अगर संख्या है तो उसका एचसीएफ कितना होता है, एक आता है, इसको बोलते हैं एचसीएफ। आंसर इधर वाले को मत मार दीजिएगा, एचसीएफ इधर वाले को बोलते हैं। सहअभाज्य समझ गए, जिसका एचसीएफ क्या हो, एक हो, उसे बोलते हैं हम लोग सहअभाज्य संख्या। तीसरा कंडीशन, अब पूछेगा कौन सा संख्या शांत है या कौन सा अशांत है, तो जैसे मान लो कि दो बट्टा चार दे दे, पूछेगा ये शांत है कि अशांत है। दो बट्टा छः दे दे, पूछेगा ये शांत है कि अशांत है, कैसे पहचानिएगा? तो बता रहे शांत माने बेचैनी खत्म, यानी रुक जाने को बाबू क्या बोलते हैं, शांत बोलते हैं। समझिएगा, अगर नीचे इस नंबर नीचे वाले हर, इसको हर बोलते हैं डिनोमिनेटर, इसको तोड़िए और तोड़ने के बाद अगर नीचे दो आ जाए या फिर पाँच आ जाए, समझिएगा दो और पाँच अगर आ जा रहा है तो समझिएगा शांत है, अगर दो और पाँच नहीं आ रहा है तो समझिएगा अशांत है। दो और पाँच आ जाए तो क्या है बाबू, शांत है, याद रखिएगा ये क्या है, शांत है। और दो और पाँच नहीं आए तो समझिएगा क्या है, अशांत है। इतना आपको समझ में आया होगा, बाकी क्वेश्चन में हम लोग समझ लेंगे, ठीक। एक क्वेश्चन बाबू हमेशा पूछता है रेकरिंग वाला, जैसे कि पॉइंट डाल देगा, दो और तीन डाल के ऐसे रेकरिंग डाल देगा, बोले कि इसका भिन्न लिखें या बट्टा लिखें, तो इसको बट्टा में कैसे आप तो सीखे हैं, अगर ऐसे क्वेश्चन रहता है तो ये पॉइंट यहाँ पर है तो पॉइंट हटाइएगा तो दो गो अंक है अगर, तो दो गो जीरो नीचे बैठा देते हैं, ऐसे होता है। अगर ऐसे हो जाए तीन चार, तो अगर तीन गो अंक है यहाँ पॉइंट हटाते हैं तो तीन गो जीरो बैठाते हैं, एक दो तीन एक पर, ये आंसर हो जाएगा। लेकिन यहाँ तो मामला कुछ अलग है ना, यहाँ मामला क्या है, सिर्फ पॉइंट नहीं है, पॉइंट तो है ही लेकिन उसके साथ रेकरिंग भी है। तो आप देखिए ये रेकरिंग एक की तरह दिख रहा है ना, आई पॉइंट जीरो की तरह, इसका मतलब रेकरिंग और जीरो हटते हैं तो नौ आता है, क्या आता है, नौ। तो ये जब हटेगा तो कगो अंक पर से है, दो गो, तो दो गो नौ आएगा। अगर ऐसे ही ये रहता है, ऐसे चार तीन गो रहता तो ये और ये हटेगा तो तीन गो नौ आता।
ठीक है, तो यही है रेकरिंग वाला नंबर जो हम लोगों को देखना है। ठीक है, बस इतना ही क्वेश्चन इसमें रहेगा और इसी से ऑब्जेक्टिव देखिए आते हैं, बनाते हैं। अब देखिए बाबू बहुत आसान क्वेश्चन है और ये पूछा गया क्वेश्चन है। कह रहा है कि एक सौ छप्पन का अभाज्य, अभाज्य अभी बताए थे जिसके तोड़ने पर मात्र दो ही अंक से कटे, तो एक सौ छप्पन को तोड़िए, उसमें दो क बार आ रहा है उसका घात लिखना है। तो जब एक सौ छप्पन को हम लोग तोड़ेंगे, दो से दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, ठीक है, हो जाएगा दो से दो तिहाई छः और दो नवा अठारह। अब तो दोस्त ये एक नहीं है जी, ठीक है, तीन से कटेगा तीन एकम तीन और तीन त्रिकम, अब ये दो नहीं आएगा, तेरह से कटेगा फिर एक बार में। अब बाबू एक चीज़ यहाँ देखिए तो दो कितना बार आया है जब इसका हम गुणनखंड किए हैं तो दो बार आया, यानी कि दो का घात दो है, घात मतलब इसको पावर को घात बोलते हैं, तो दो कितना बार है, दो बार है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ देखिए निम्नलिखित में कौन सा युग्म, युग्म माने जोड़ा होता है, सह अभाज्य है। ये देखिएगा क्या बोलते हैं, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सह अभाज्य है। यहाँ पे सह अभाज्य जिसका एच सी एफ वन हो, तो इसका तोड़िए और तोड़ने के बाद एच सी एफ निकालिए। तो देखिए अगर हम चौदह को तोड़ रहे हैं, समझिएगा चौदह को पैंतीस से तोड़ रहे हैं, यहाँ पे पैंतीस तो चौदह दूना अट्ठाईस, ठीक है, यहाँ पंद्रह हो जाएगा। अगर पंद्रह में से हम आठ घटाते हैं तो सात बचेगा, ठीक है, ये कट जाएगा, फिर ऐसे करेंगे तो हो जाएगा कितना आपका सात दूना चौदह, ठीक है, इतना ही ना होगा जी, पंद्रह में से आठ गए तो आठ सात, सात चौदह एक पंद्रह हो जाएगा, हाँ ठीक है। उसके बाद से बताइए इसको बोलते हैं हम लोग एच सी एफ, जबकि ये सह अभाज्य बोला है, सह अभाज्य का मतलब एच सी एफ एक आना चाहिए, तो यहाँ तो सात आ गया तो ये पहले ही गलत है, ये तो हो ही नहीं सकता। इसको एक बार तोड़ के देख लेते हैं कहीं इसमें आ जाए, तो जब इसमें ट्राई करेंगे तो अट्ठारह से हम लोग को देना है पच्चीस में भाग, तो जब हम पच्चीस में तो अट्ठारह एकम अट्ठारह, तो ये भी हो जाएगा सात, फिर इधर हो जाएगा अट्ठारह, कटेगा तो सात दूना चौदह, ठीक है, ये चार हो जाएगा, कट जाएगा, फिर सात से यहाँ उतरिए, ये वाला इधर उतर जाता है, ठीक है, ये चार है, चार एकम चार, यहाँ पे उतर जाएगा आपका तीन, फिर यहाँ पे चार उतारिएगा ये वाला, फिर है तीन एकम तीन, ये हो जाएगा एक, फिर ये तीन उतरेगा, तीन बार में तीन कट जाएगा, लास्ट में क्या बचा, एक बचा। इसी को देखिए जो कट जाता है तो इसको एच सी एफ बोलते हैं, समझ गए आप। तो यहाँ पे ये वाला सही है, सह अभाज्य इसमें ये हो जाएगा, जिसका एच सी एफ क्या है, एक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन यौगिक संख्या है, यौगिक संख्या किसे कहते हैं, जिसका फैक्टर दो से ज़्यादा हो, ठीक है, तो इसको तोड़िएगा तो एक और तीन होगा, ठीक है, इसको तोड़िएगा तो एक और सात होगा, ये एक से कटेगा और सात से कटेगा, ये एक से और इकतालीस से कटेगा, लेकिन पंद्रह जानते हो किससे किससे कटेगा, पंद्रह एक से भी कटेगा, ठीक है, तीन से भी कटेगा, पाँच से भी कटेगा, पंद्रह से भी, तो जिसका दो से ज़्यादा कटे उसे यौगिक संख्या कहते हैं, तो पंद्रह आपका सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए तो है ना प्रीवियस ईयर, आप क्वेश्चन बैंक देखे होंगे अगर प्रीवियस ईयर का पुराने साल का, तो सब ऐसे ही सेम क्वेश्चन बाबू पूछा गया है, ठीक है, आपको डरना नहीं है। अभाज्य जो कटे तो कितना बार, दो गो अंक से कटे, तो यही ना है, जो एक से कटेगा दो से कटेगा, यही दो गो अंक कटेगा, बाकी तो दो से ज़्यादा अंक से कटेगा, तो ये वाला हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, किसी धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक माने प्लस वाला, पूर्णांक अभी ये बताए थे पूरा अंक होना चाहिए, लेकिन प्लस वाला, प्लस वाला में एक दो तीन चार, माइनस वाला नहीं लेना है, पाँच जितना हो जाए आगे संख्या।
अब कह रहा है एक और इसमें थोड़ा समझिएगा, कह रहा है धनात्मक पूर्णांक जो क्यू है इस विषम धनात्मक पूर्णांक के रूप में लिखना है, यानी क्यू का मान आप धना कोई भी नंबर भरिए, ठीक है, इस चारों ऑप्शन में क्यू का मान एक दो तीन चार पाँच जो मन में आए भरिए, लेकिन उस सब में क्या आना चाहिए, विषम आना चाहिए, विषम संख्या आना चाहिए। तो अगर क्यू का मान यहाँ एक रखते हैं तो छः एकम छः व दो आठ आएगा, क्यू का मान अगर दो रखते हैं तो छः दूना बारह दो चौदह आएगा। देखिए तो इसमें भर रहे हैं तो हमको आ रहा है सम संख्या, जबकि हमको लाना क्या है विषम। तो आपको हम बता दे रहे हैं कि ये इसमें भरिएगा ना तो जाके आएगा आपका विषम। देखिए छः अगर क्यू का मान एक भरते हैं, क्यू बराबर एक बार एक भरते हैं तो छः एकम छः और एक सात, अगर क्यू बराबर दो भरते हैं तो छः दूना बारह और एक तेरह, ठीक है। तो विषम आ रहा है कि नहीं, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर होगा, ठीक है। तो बाबू अगर ज़बरदस्त लगता है तो एक बार अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, छः नंबर क्वेश्चन, किसी पूर्णांक पी के लिए, थोड़ा सा क्वेश्चन में मिस्टेक हो गया है बाबू, ठीक है। क्वेश्चन में मिस्टेक क्या हुआ है, यहाँ पी है ना, यहाँ हम क्यू लिख दिए हैं तो थोड़ा सा बाय मिस्टेक टाइपिंग हो चुका है। ये बाबू बारह में पूछा है, बारह बी में पूछा है, ग्यारह में पूछा है, बोर्ड मॉडल भी है, यानी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए ये दोनों जो क्वेश्चन है, ये एक ये वाला आपका पाँच नंबर और छः नंबर, इसमें से एक जरूर रहेगा, ये दिमाग ला के अच्छा से देख लीजिएगा, समझिए। यहाँ पे कह रहा है कि P एक पूर्णांक है, P का मान कोई भी नंबर भरिए पूर्णांक, ठीक है, लेकिन वो क्या होना चाहिए कि यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे होना चाहिए सम पूर्णांक, क्या होना चाहिए, सम संख्या होना चाहिए, ठीक है। तो P का मान कुछ भी भरिए, किसमें भरिए कि सम संख्या होगा, तो इसमें भरिएगा। P का मान जो मन करे एक दो तीन चार, अगर भर के देखिएगा ना तो इसी में है जो सम आएगा। P का मान एक भरिएगा तो दो एकम दो, दो दूना चार, दो तीन छः, कुछ भी भरिएगा क्या आ जाएगा दो चार छः, ये सब सम संख्या। और इसमें भरिएगा तो सम विषम आने की संभावना है, ठीक है। तो ये भी हो गया आपका। यहाँ देखिए बाईस बट्टा सात क्या है, वाह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए पाई का मान आप जानते हैं कितना होता है, बाईस बटा सात। तो ये मत कहिए कि दोनों बराबर है, नहीं बाबू, पाई जब परिमेय पूछे ना तो परिमेय संख्या जिसको बट्टा में जो लिखा रहता है उसे हम लोग परिमेय संख्या कहते हैं, ये दिमाग में रखिएगा। लेकिन देखिए जब बाईस बटा सात है तब ये परिमेय है, लेकिन अगर पाई रहेगा ना तो बोलिएगा वो अपरिमेय है, ठीक है, क्योंकि इसका मेन ओरिजिनल वैल्यू पॉइंट में जाता है, ठीक है, वो पॉइंट कभी खत्म नहीं होता है। तो याद है जैसे थ्री पाई पूछ दे क्या है, तो थ्री पाई एक अपरिमेय संख्या है, पाई जहाँ रहे वहाँ अपरिमेय और जहाँ बट्टा में लिखा रहे उसे परिमेय कहते हैं, ठीक है। इनमें से कौन सा प्राकृत संख्या यहाँ पे है, तो आपको निम्नलिखित में से कौन छोटी प्राकृत संख्या है, तो गिनती की सारी संख्या को प्राकृत संख्या अभी पढ़ें तो एक से न शुरू होता है तो सबसे छोटा एक हो जाएगा। प्रत्येक परिमेय संख्याएं होती है क्या, वास्तविक संख्या। वास्तविक संख्या अब ये देखे हो दुनिया की सारी संख्याएं वास्तविक संख्या, तो ये भी सबसे बड़ा यही ना है, ठीक है, सबके दादा यही है। देखो यहाँ पे अगला क्वेश्चन दस नंबर क्वेश्चन है, दो संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या होती है। अब आपसे पूछेंगे कि दो और चार के बीच में क गो परिमेय संख्या है, तो आप कहिए कि सर तीन है, एक ही गो आ रहा है, ठीक है, लेकिन नहीं बाबू, इसमें तीन पॉइंट वन भी तो हो सकता है, तीन पॉइंट दो भी तो हो सकता है, बहुत हो सकता है, अनंत हो सकता है। दो गो संख्या के बीच में अनंत संख्याएं हो सकती है। ये थोड़े बोलता है, बोल रहा है कि कौन नहीं होना चाहिए, बट्टा में नहीं होना चाहिए, बट्टा में होगा नहीं, पॉइंट हटाइएगा जीरो बैठ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए ग्यारह नंबर ये बोल रहा है कि ये परिमेय संख्या है कि अपरिमेय संख्या है। तो एक ट्रिक जान लीजिए, अगर कोई नंबर तीन ऐसे हो, पॉइंट के बाद एक ही जैसा नंबर आ रहा है सेम टू सेम, तो वो परिमेय होगा, या फिर पॉइंट के बाद ऐसे जाके रुक जा रहा है तब वो परिमेय होगा, क्योंकि हमको पता है कि इसके बाद क्या आने वाला है, दो ही दो ना आएगा, ये रुक गया ये भी पता है, लेकिन ये वाला संख्या एक ही जैसा पॉइंट के बाद नहीं है, और ऐसी संख्या जो पता ही नहीं चले कि इसके बाद क्या क्या आएगा वो अपरिमेय संख्या होता है। ये परिमेय नहीं होता, ये भी नहीं होता, ये भी नहीं होता है, अपरिमेय संख्या होता है, ये दिमाग में रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है पाई, आ गया ना बात, पाई क्या है बाबू, तो पाई यहाँ पे अपरिमेय संख्या है। पाई बटा तीन क्या है, तो मत पूछो, बस अपरिमेय संख्या है, आंख बंद करो और मारो। निम्नलिखित में से कौन परिमेय संख्या है, रूट वाले नंबर को हम लोग परिमेय संख्या नहीं कहते हैं, ठीक है। तो ये भी परिमेय संख्या नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, इस पर डाउट आ रहा है तो फोर्टी नाइन ऐसे लिखा है, ठीक है। आप बटा में है फोर एटी वन, तो फोर्टी नाइन को रूट से निकालिएगा तो सात आई हो जाएगा कितना आपका नौ, तो सात बटा नौ बटा में आ गया तो परिमेय संख्या डी हो जाएगा ऑप्शन, ठीक है। तो इतना आपको समझ में जरूर आया होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या जो दो अंकों से कटे, तो सबसे छोटा दो है, आ यहाँ पे बोला है सबसे छोटी भाज्य संख्या तो चार है, और दोनों का गुणनफल बोल रहा है तो चार दूना आठ आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए भाज्य मतलब होता है क्या, जो दो से ज़्यादा अंक से कटे, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो देखिए ना ये भी दो एक अंक से कटेगा, ये भी दो, लेकिन यही ना पहला सबसे छोटा है जो दो से ज़्यादा अंक से कटेगा, दो से कटेगा, चारों से कटेगा, एक से कटेगा, तो ये हो जाएगा चार, और दोनों का गुणनफल पूछा था, ठीक है। अब देखिए रूट टू क्या है, तो भाई रूट में है तो ये क्या है, अपरिमेय संख्या है, सिंपल, इतना तो आप जरूर जानते होंगे। यहाँ देखिए, यहाँ क्वेश्चन ध्यान से समझना है, ठीक है। ये पूछा गया है, कह रहा है कि x का पावर n प्लस वन का गुणक x प्लस वन है, यानी इसमें अगर भाग दीजिएगा ना तो ये कट जाएगा। गुणक का मतलब जैसे हम बोले कि आठ का गुणक दो हो सकता है, इसका मतलब कि आठ को जब ऐसे तोड़ेंगे ना हम तो दो आ जाएगा, ठीक है। तो दो से तो ये कट भी तो जाएगा, तो इसी तरह ये भी तो इससे कट जाएगा। तो बोल रहा है कि अगर ये कट जाएगा तो किससे कटेगा, एन का मान का भरिएगा तो कटेगा, का धनात्मक पूर्णांक भरिएगा तो कटेगा, कि ऋणात्मक भरिएगा कि सम भरिएगा कि विषम भरिएगा, ठीक है। तो इसका क्या उपाय है बताइए। तो उपाय है x का मान अगर हम एक रखते हैं, n का मान एक, तो प्लस में वन, अब भाग देना है ना इससे, तो x प्लस वन, इससे कट जाएगा पावर एक। अगर यहाँ दो रखते हैं तब नहीं कटेगा, तीन अगर रखते हैं ना, n का मान तो कुछ भी रखना है ना, ठीक है। तो ये A cube minus B cube पर टूट जाएगा, यानी कि एक पर कट जा रहा है, तीन पर कट जा रहा है, और एक तीन क्या है, विषम है, तो आपका डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या? बाबू ये तो आपको पता है ना, उस समय से यही पढ़ा रहे हैं, मारिए तो ठीक ऑप्शन कमेंट में बताइए कि क्या होगा, ठीक है। अपरिमेय संख्या नहीं है, तो जब अपरिमेय संख्या नहीं है तो ये क्या होगा, परिमेय होगा ना। जैसे हम बोले कि मान लीजिए कि आप लड़की नहीं है, तो जब आप लड़की नहीं है तो लड़का होंगे, सिंपल। उसी तरह जब ये अपरिमेय संख्या नहीं है तो परिमेय होगा। अब परिमेय का मतलब रूट में होना ही नहीं चाहिए, और रूट में है भी तो बाहर निकल जाए, तो है तो जिंदगी में कभी नहीं निकलेगा, ये भी नहीं निकलेगा, ये भी, इसका चांस बनता है। रूट बारह बट्टा बट्टा इसको बोलते हैं रूट तीन है, बारह को हम लिख सकते हैं रूट तीन गुणे रूट चार, चार तीन कितना हो जाएगा, चार तीन बारह हो जाएगा, यानी रूट तीन, रूट तीन से रूट तीन खत्म, चार, चार का वर्गमूल होता है दो, और दो एक परिमेय संख्या है क्योंकि इसके नीचे भी तो वन है तो ये भी तो बट्टा में है, तो ये हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, इसमें से कौन अपरिमेय है, तो सोलह का वर्गमूल होता है चार, ही परिमेय है, अपरिमेय पूछा गया रूट वाला, ये भी पच्चीस का वर्गमूल पाँच हो जाएगा। ये देखिए ये वाला तो परिमेय है क्योंकि दोनों नंबर बस सेम है ना है, तो दो आंसर आ रहा था तो परिमेय, लेकिन ये वाला नहीं निकलेगा। नौ का वर्गमूल तीन तो होता है बटा सत्ताईस का वर्गमूल तीन रूट तीन होता है, तीन से तीन खत्म हो जाएगा तो एक बटा रूट तीन है। जब भी रूट में नंबर आए तो उसे हम लोग बोलते हैं अपरिमेय, ठीक है। यहाँ देखिए शांत और अशांत का रूल तो अभी बताए हैं आपको, लेकिन फिर से समझ लीजिए। शांत के लिए किसी भी बट्टा वाले नंबर में हमेशा क्या आना चाहिए, दो आना चाहिए या पाँच आना चाहिए। क्या आना चाहिए, दो आ जाए या पाँच आ जाए तो समझ जाइएगा कि वो क्या हो जाएगा शांत। जैसे इसको तोड़िएगा हर को, तो हर को जब तोड़िएगा तो ये क्या आ जाएगा, दो पचे दस, दो या पाँच आया। जब चार को तोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, दो दूना चार, दो एकम दो, दो आया कि नहीं। या तो दो हो नहीं तो चार हो, अगर कोई भी सॉरी दो हो या पाँच हो तो क्या होता है शांत। इसको छोड़ के अगर दूसरा नंबर आया तो हो जाएगा अशांत। समझ में आया। तो यहाँ देखिए थोड़ा सा फिर से बना लेते हैं। इक्यासी है, ठीक है, यहाँ इक्यासी को जब तोड़िएगा ना दो से तो नहीं टूटेगा, नौ से टूटेगा, नौ नौ इक्यासी, नीचे नौ आ रहा है, सत्रह बट्टा इक्यासी है ना, इक्यासी को तोड़िएगा तो नीचे दो और पाँच नहीं आएगा, तो इसका मतलब कि ये शांत नहीं है। इकतालीस को तोड़िएगा तो ये भी नहीं आएगा, पैंतालीस को तोड़िएगा अगर तो पैंतालीस को एक बार तोड़ के भी देख लीजिए, पैंतालीस तो ये हो जाएगा पाँच से कट, तीन से कटाइए, तीन से हो जाएगा आपका, देखिए पहले ही तीन से कट रहा है जबकि नीचे तीन आना ही नहीं चाहिए, तो ये तो पहले ही खत्म हो गया। अस्सी को जब तोड़िएगा ना बाबू, किसको तोड़िएगा, अस्सी को, तो पक्का आएगा, एकदम गारंटी है कि अस्सी को जब तोड़िएगा ऐसे तो दो से चालीस, देखिए तो दो और पाँच को छोड़ के दूसरा कुछ नहीं आएगा, ये हो जाएगा बीस, ये हो जाएगा दस, ये हो जाएगा पाँच, ये पाँच से कम पाँच, तो देखिए तो दो का पावर तीन और गुणे पाँच आया कि नहीं, तो दो और पाँच आ जाए नीचे, यानी उन्नीस बटा अठा, सॉरी इधर लिखते हैं उन्नीस बटा अठारह, अस्सी को जब तोड़े हैं तो नीचे आया है ये वाला हिस्सा, तो दो पाँच आ जाए तो शांत है, ठीक है। वैसे भी इसका आपके किताब में फार्मूला दिया है टू का power n into two five का पावर एम, अगर ऐसा दे यानी दो और पाँच दे, यहाँ कुछ भी दे तो शांत होता है, ठीक है। तो ये दिमाग में रखिएगा। अब ये धाए धाए स्पीड में तो नहीं बना लीजिए। इसको जब तोड़िएगा, ये बट्टा लिखा है तो चार सौ को तोड़िएगा तो आएगा, अस्सी को तोड़िएगा तब आएगा, एक सौ इक्कीस पर डाउट है, चार सौ ये दोनों आएगा, ठीक है। तो ये वाला दो और पाँच आ सकता है, लेकिन एक सौ इक्कीस है तो ये लग रहा है कि ये पहले ही विषम की तरह लग रहा है, तो ये अशांत हो जाएगा, ठीक है। अब तोड़ने की उतना ज़रूरत नहीं है। यहाँ आप बताइए, थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टाइप का क्वेश्चन रहता है। छः बाटा पंद्रह क्या है, शांत है, तो जब पंद्रह को तोड़िएगा नीचे तो नीचे दो या पाँच आना चाहिए, तो तीन पचे पंद्रह है, पाँच एकम पाँच, तीन पाँच आ गया, लो भाई तीन आ गया। और जब भी दो पाँच को छोड़कर दूसरा नंबर होता है तो उसे अशांत कहते हैं, लेकिन ये अशांत नहीं होगा। अब पूछिएगा सर ई का है, तो यहाँ देखिए छः बटा पंद्रह था, पंद्रह को तोड़े तो तीन और पाँच आया था, यही ना, ये नहीं रहना चाहिए, तो तीन दूना छः कट ना जाएगा जी, तो दो बटा पाँच। अब बताइए तो क्या नीचे आया, पाँच आया कि नहीं, तो जब पाँच आया तो क्या हो जाएगा, शांत है, या तो दो आया नहीं तो पाँच आया नहीं तो दोनों आया। दूसरा कोनो संख्या अगर नीचे आ रहा है तो देखना एक बार ऊपर कट तो नहीं रहा है ना, नहीं तो घबरा जाएगा, कट गया तो ठीक है, तब वो वाला ना कटा तो ऑप्शन है ही, मारो इसको ठीक। अब देखो अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा दशमलव प्रसार शांत है, देख के ही बताइए, शांत यही होगा शांत। आठ, तीन बटा आठ, आठ को डायरेक्ट पहले तोड़ लीजिए, जब तोड़िएगा तो दो दूना दो चौका आठ, ये हो जाएगा दो एकम दो, दो से तीन को दो आया ना, तो यानी कि तीन बटा दो का पावर तीन, तो नीचे दो आया कि नहीं, पाँच नहीं आया तो पाँच का पावर जीरो लिख दीजिए, और किसी चीज़ का पावर जीरो हो तो उसका वैल्यू कितना होता है एक, और एक में गुणा कीजिएगा तो कोनो फायदा ना होगा, तो यही आपका शांत हो जाएगा। ठीक है, तो इतना आपको समझ में आ रहा होगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, हाँ ये क्वेश्चन भी रहता है एलसीएम और एचसीएफ, तनी फार्मूला रट लीजिए बाबू बढ़िया से। दो संख्याओं का गुणनफल, मान लीजिए कि कोई संख्या है दो और कोई संख्या है चार, अगर इसको गुणा कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, गुणा कर रहे हैं, ठीक है, या तो क्या होता है, किसके बराबर होता है, ये दोनों संख्याओं का एलसीएम निकाल लीजिए और यही दोनों संख्या का एचसीएफ निकाल लीजिए, और इसी दोनों आंसर को जो भी आंसर आएगा उसको अगर गुणा कीजिएगा तो ये दोनों आपस में क्या आएगा, बराबर, समझे। यानी दो संख्या को गुणा कीजिए तो आठ आएगा, और ये दोनों का एलसीएम निकाल के यहाँ लिखिए और इसका एचसीएफ, और वही दोनों को गुणा कीजिएगा ना तो अब वो आठ आएगा। तो ये फार्मूला याद रखिएगा और जो वैल्यू आएगा वो भर देना है। जैसे यहाँ समझिएगा, कोई दो संख्या है जिसका एचसीएफ, मसा को बोलते हैं एचसीएफ, याद रखिएगा मसा को बोलते हैं एचसीएफ और लसा को बोलते हैं एलसीएम। तो किसी का मसा किसी का लसा दे दिया है, अब बोला है कि एक संख्या पता है दूसरा ना पता है, ये बाईस में और उन्नीस में दोनों बार पूछा है, तो ये तो हमेशा पूछता है, लिख लीजिएगा V V I, V V I माने भाग्य भरोसे आई नहीं होता है, ठीक है। यहाँ समझिए बनाइएगा कैसे, फार्मूला यही है, दो गो संख्या, तो दो गो संख्या में से एक संख्या चौवन है और दूसरी संख्या देवे ना गया, कोई बात नहीं, चौवन और एगो नहीं दिया है तो एक्स लिख दो, और एलसीएम कितना दिया है, एचसीएफ दिया है सत्ताईस और एक सौ बासठ दिया है इसका एलसीएम, जो भी है भर दीजिएगा। अब कटाइए सत्ताईस दूना चौवन, दो से दो अट्ठे सोलह, दो एकम दो, एक्स बराबर इक्यासी, ठीक है। तो जब एक्स का मान आ गया दूसरी संख्या क्या हो जाएगा, इक्यासी आ जाएगा, ठीक है। दो लगातार संख्याओं का मसा क्या होता है, तो देखिए जैसे क्वेश्चन बोले वैसे आप कर दीजिए, कोई लगातार दो को संख्या ले लीजिए, जैसे दो हो जाएगा चाहे तीन हो जाएगा, लगातार है कि नहीं, इसका मसा निकाल लीजिए भाग देके, दो एकम दो एक हो जाएगा, फिर कटाइएगा, अभी बताए भी थे, दो बार में कितना होता है, एक होता है H C F, option number D. अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि इसका मौसा निकालिए, भाग विधि द्वारा इसका क्या निकालिए, मौसा निकालिए। यानी भाग विधि क्या, अपना जो विधि अच्छा लगे। तो मौसा के लिए पहले भाग दीजिएगा, बारह में पंद्रह से भाग जब दीजिएगा तो बारह एकम बारह, तीन हो जाएगा, फिर तीन चौक बारह उतारिए यहाँ पे, तीन चौका बारह, ठीक है। अब देखिए यहाँ तीन आया, तीन आंसर नहीं हुआ, यहाँ ऑप्शन में दिया है, एक बार देख भी लेते, फिर इक्कीस भी तो बचा है, तो इक्कीस में तीन से भाग दीजिए, तीन सत्ते इक्कीस, पूरा कट जाए उसे बोलते हैं तीन को एच सी एफ, ये वाला हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसका भी मौसा निकालना है, निकाल लीजिए, बहत्तर है, अट्ठारह से भाग दीजिए, अठारह चौका बहत्तर, कटने के बाद इस साइड वाले को एच सी एफ कहते हैं, अठारह आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, इसका क्या बोला है, परिमेयकरण बोला है, तो परिमेयकरण कैसे करेंगे, बारह है ना, तो रूट चार गुणे रूट तीन होता है, चार तीन फिर बारह हो जा रहा है ना। देखिए तो इसमें ऑप्शन कोई दिया है, ये वाला है आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। यहाँ देखिए चालीस और साठ का मौसा निकालना है, वही बात है एच सी एफ, तो साठ और चालीस ये आप खुद बनाइए, ऐसे भाग दे दीजिए, जो कट जाएगा उसके साइड वाला को एच सी एफ करिएगा। ये आपके लिए कमेंट में जरूर बाबू बताइएगा। देखिए अब नहीं कमेंट कीजिएगा तो कब कीजिएगा, कैसे पता चलेगा कि आप कितना पढ़े हैं ना जी, उसके बाद नहीं इसका सब्जेक्टिव आएगा, वो तो खैर जो बताया जाएगा वही आएगा। कह रहा है कि लगातार दो गो संख्या का एच सी एफ निकालिएगा तो क्या होगा आंसर। अरे भाई तो जब लगातार क्रमिक सम संख्या होना चाहिए, कोई भी दो गो लगातार सम सम संख्या दो है, चार है, छः है, आठ है, कोई भी दो गो संख्या ले लीजिए, इसका क्या निकाल दीजिए, भाग देके एच सी एफ निकाल लीजिए, तो इसका आंसर हमको जहाँ तक है दो आना चाहिए, ठीक है। कितना हो जाएगा, छः एकम छः, दो बचेगा, छः उतारिएगा, इधर होगा जी दो तिया छः, कट जाएगा, कितना हो गया एच सी एफ, ये वाला हो गया दो। अब देखिए यहाँ कह रहा है दो या दो से अधिक अभाज्य संख्या का मसा क्या होगा, ठीक है। अगर दो या दो से अधिक कोई अभाज्य संख्या है तो उसका मसा क्या होगा, तो आप देख लीजिए दो हो जाएगा, ठीक है, ये भी एक है, ये भी एक है, पाँच। और इसका मसा निकाल के देखिएगा तो हमको जहाँ तक लग रहा है ये वाला होगा, एक ही होगा। जब इसको भाग दीजिएगा आप तो दो एकम दो, एक, दो एकम दो हो जाएगा, कट जाएगा, फिर एक से पाँच में दीजिएगा तो एक ही ना होगा, ठीक है, तो आपका एक ही आंसर होगा। अब यहाँ देखिए बाबू, शानदार झक्कास मस्त क्वेश्चन फिर आ गया। कह रहा है कि किसी धनात्मक, धनात्मक मतलब क्या होता है जी, धनात्मक माने प्लस वाला कोई भी नंबर ए और बी कोई है, ठीक। ए बी का एच सी एफ निकालिए, ए बी का एल सी एम निकालिए, तो फार्मूला क्या होता है, ए गुणे बी ना होता है, ठीक है, तो ए गुणे बी हो जाएगा क्योंकि दोनों संख्या का गुणनफल एच सी एफ और एल सी एम होता है। ये भी आपका सेम क्वेश्चन बोला है लेकिन शॉर्टकट में बोला है, ए गुणे बी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए अब यहाँ पे है क्वेश्चन, दो संख्या है और उसका दोनों संख्या का एलसीएम और एचसीएफ दे दिया है यहाँ पे, ठीक है, लेकिन दोनों संख्या में एगो छोड़ दिया है, ए लिखा है, तो दो संख्या का गुणनफल क्या होता है, एलसीएम गुणे एल सी एम गुणे एच सी एफ। एगो संख्या नहीं पता है छोड़ दो, एगो पता है ना अठारह लिखो। एल सी एम कितना है छत्तीस, एच सी एफ कितना है दो, कटाओ अठारह दूना छत्तीस, एने बचा ए, एने दो दूना चार बचा, ए बराबर चार, आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए ये तो इसमें से तो क्वेश्चन एक रहेगा, ठीक है, किसी तरह घुमा के पूछे। फार्मूला आपको ए बराबर बी क्यू प्लस आर दे दिया है, बोल रहा है वैल्यू भरिए का दे दिया है सैंतीस, बी दिया है चार, क्यू का मान छोड़ दिया है, आर दिया है वन, प्लस में आने जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो सैंतीस में से एक जाएगा तो छत्तीस, आई हो जाएगा चार क्यू, चार सत्तर अट्ठाईस, चार अट्ठाईस चार नौ छत्तीस, क्यू बराबर नौ, क्यू का मान निकालना था यहाँ पे देखिए तो, तो ये हो जाएगा हो जाएगा नौ। अब यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ देखिए, अब लास्ट दो क्वेश्चन बचा है, देखिए ध्यान से इसको। कह रहा है कि भाज्य ए और भाजक बी, ठीक है, भाज्य यानी बीच वाला ए और भाजक जिससे भाग देते हो ऐसे होता है ना जी, भाग देते हैं तो ठीक, इसको बी, इसको बोलते हैं क्यू, और जो नीचुइया बच जाता है उसे बोलते हैं आर। तो जब ये होगा तो इनमें से कौन सा सही है, तो डायरेक्ट ये मारिएगा, ये वाला ऑप्शन सही है, ठीक है। इसमें दोनों में ऐसे सिंबल रहता है, ठीक है, एक जगह जीरो आर ये। अगर इसमें डाउट है ना तो आप जा करके प्लेलिस्ट खोलिए और उसमें वन लेसन का बेसिक है, बेसिक देख लीजिएगा तो बस पूरा डाउट ही क्लियर हो जाएगा एकदम हंड्रेड परसेंट। देखिए अभी ये समय है बाबू, मेहनत कर लीजिए, बाद में मत सोचिए कि ओह मेहनत नहीं की, जब समय निकल गया तो फिर पछताने से कोई फायदा नहीं होता है, ठीक है। वक्त रहते सुधार कर लीजिए, वरना वक्त तो हमें सुधार ही देता है ना बाबू। इधर देखिए इसका परिमेय संख्या आप बताइए, हम आपको बताए थे जब भी रेकरिंग और पॉइंट हटता है तो नौ बैठता है, ठीक है, तो दो अंक पर है तो तेईस बट्टा निन्यानवे हो जाएगा, ठीक है। जब पॉइंट और रेकरिंग हटता है तो नौ नौ आता है। अगर ऐसे क्वेश्चन हो तो आप बताइएगा हमें कमेंट में, पॉइंट हो ऐसे हो तो क्या आंसर होगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो यहाँ कंप्लीट रहा, अगर समझ में आया है तो ये फर्स्ट लेसन कंप्लीट हुआ। आई पूरा बाबू बहुत मेहनतों के बाद, कितना गाइड देखने के बाद से उसमें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकाला गया है और आपके एग्जाम में हम गारंटी यहाँ लिख के आज दे रहे हैं आपको, ठीक है। पंचानवे प्लस नंबर आपका मैथ में आएगा, ये मेरी गारंटी है एनी हाउ, क्योंकि टोटल ऑब्जेक्टिव तो आप पचास को, आप खुद कॉन्फिडेंस हो कि पचास को हम मार देंगे ऐसे अगर समझ में अगर आ रहा हो तो, ठीक है। और सब्जेक्टिव का आप कभी टेंशन मत लीजिएगा, बनाने की जिम्मेवारी मेरी, ठीक है। हम आपको ऐसा ट्रिक बताएंगे सब क्वेश्चन बन जाएगा, कौन कौन क्वेश्चन आएगा बस उतना पढ़ लीजिएगा, टोटल आप क्वेश्चन इजी वे में बना लेंगे और बहुत ही आसान तरीका से top of the best number लाएंगे, अपने पड़ोसियों को जलाएंगे, है ना जी। तो फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही धमाकेदार क्लास के साथ। पंद्रह दिन में पंद्रह लेसन कंप्लीट करेंगे। एसएसटी का आपको शायरी के साथ एसएसटी यानी सामाजिक विज्ञान का ट्रिक पड़ा हुआ है, ठीक है। जा करके प्लेलिस्ट खोल करके अभी वक्त है देख लीजिए, चालीस दिन है बाबू, काफ़ी होता है, बहुत समय है अभी, ठीक है। वो तो आप उतना में तो आप top of the best Bihar topper भी बन जाएंगे, ठीक है। टेंशन नहीं लेना है, टेंशन फ्री होकर पढ़ना है। टेंशन ले लीजिएगा ना तो पता चलेगा कि मेजनी के जन्म में आप किसी चीज़ का रिएक्शन लिख दे रहे हैं, किसी के रिएक्शन में आपका काउंट काबूर की मृत्यु इसी समय हुई थी, सब एक में फिट आ जाएगा, तो उसका टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। ऐसे ऐसे जैसे है ना लाइफ ऐसे मत कर देना, देखो गोल गोल न मत घुमा देना, कहानी खत्म हो जाएगा। तो फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।